दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं हमारे Best Alic Plan के चैनल पर और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Alic ने आप लोगों के लिए अपनी कस्टमर्स के लिए एक WhatsApp नंबर जारी किया है जिसके जरीए आप काफी सारी Services का अनन ले सकती हैं जैसे आपके Premium DoCub हैं आपके Policy में कि Policy का स्टेटेस किया है और Other Services आपको इसमें मिल जाएं तो चलिए जानते हैं कि कैसे यह हमें पता लगेगा और इसके लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास एक WhatsApp नंबर होना चाहिए जिसके जरीए आप LIC से कुछ भी जानकारी ले सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपका जो WhatsApp नंबर है वो LIC में भी रजिस्टर होना चाहिए ताकि जो सारी Services है वो उसका आप अनंद ले पाएं तो सबसे पहले हम फोन नंबर रजिस्टर करेंगे LIC की साइट पे जाकर और उसके बाद फिर हम customer अगर आपने अभी तक अपना customer ID नहीं बनाया हुआ है LIC पे तो हम वो भी बनाएंगे और उसके बाद फिर हम आपको दिखाएंगे कैसे आपने अपनी policy की details निकालनी है अपने WhatsApp पर तो चलिए सबसे पहले आप चाहें तो LIC की site पर भी जा सकते हैं या तो हमारी site liceagent.net.in पर भी आप जा सकते हैं तो अभी मैंने liceagent.net.in पर जाकर यहां आप देख सकते हैं customer login by policy contact us यहां पर आपको जो services है वो मिल जाती है address change करना है, pen change करना है, contact information हमने करनी है policy का status जानना है या new policy करनी है तो आप यहां तक देख सकते हैं तो सबसे पहले हमने अपनी contact information करनी है तो हम यहां पर जाएंगे, यह हमारी lice के site खुल भी है और यहां से हम इस पर click करेंगे, तो यहां आप देख सकते हैं यहां आपका दूस्तो नाम आ जाएगा, यहां पर आपकी date over था जाएगी यहां आपका phone number जो आपने update करना है यहां email address जो आपने update करना है और यहां से आपने कितनी policies आपकी हैं जो आप update करना चाहते हैं तो आभी के लिए मैं एक policy update करूँगा उसके बाद आपने यहां check box पे click करके submit बटन पे click कर देना तो यह fill करके मैं आपसे आगे मिलता हूँ अब यहां पे आपने policy number add on करना है और उसके बाद validate policy details करना है तो सबसे पहले मैं आपने policy number यहां डाल देता हूँ यहां दोस्तों मैंने जो अपने policy number थी वो डाल के validate कर दिया था तो यहां आप देख सकते हैं कि policy number के आगे हमारे पास request successful आ गया है लेकिन इसके लावा भी दोस्तों इसका एक और आगे procedure है online अगर आप करते हैं यहां आपकी पास एक official call आएगा आपकी branch से जो कि वो दुबारा से एक बड़ी confirm करेंगे फिर आपका जो phone number है वो update कर दिया जाएगा और अब हम चलते हैं हमारे customer portal पर तो यहां सबसे पहले आपने यहां customer login पर click करना है तो यहां पर आप देख सकते हैं हम फिर से LIC के site पर आ गए हैं और यहां पर आप देख सकते हैं new user दिख रहा है और register user दिख रहा है यहां पर दोस्तों अगर आप पहली बार login कर रहे हैं तो आपने new user पर करना है और अगर आपके बास पहले से ही customer portal है यह दोस्तों LIC का WhatsApp नमबर है जो की 8976-862-090 है यह दोस्तों आप अपने phone में LIC customer spot के जरीए आप इसको save कर सकते हैं और इससे कोई भी जानकारी ले सकते हैं अब हम अपने phone के screen पे चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपने अपने phone से इस सुविधा का लाव उठाना है तो दोस्तों हम आ गए हैं LIC customer spot नमबर पे और हमने अपने phone में WhatsApp on करिया है तो जैसा कि यहां आप देख सकते हैं आपने सिर्फ हाई लिक के भीजना है और उसके बाद आपको LIC की तरफ से कुछ ऐसी services जो यह अपने WhatsApp पे प्रोवाइड करवाते हैं आपको वो दिख जाएगी तो जो सबसे पहली service है वो है दोस्तों premium due अगर आपकी premium due जानना चाहते हो तो आप एक press करना है और अगर आप bonus information चाहते हैं अपनी policy का तो आपने दो press करना है और अगर आप policy status जानना चाहते हैं अपनी policy का तो team press करना है और अगर आप Loan Isilability जानना चाते हैं कि आपको Loan Quotation मल जाए तो उसके लिए आपने 4 प्रेस करना है अगर आप Loan की Repayment करना चाते हैं, Quotation जानना चाते हैं तो आपने 5 प्रेस करना है और अगर आप Loan Interest Due जानना चाते हैं तो 6 प्रेस करना है साथ प्रेस करना है अपने premium paid certificate के लिए जो कि जब आप text भरते हैं तो उस case में ये हमारे कोई use आता है वहीं अगर किसी ने ULIP plan लिया हुआ है उसकी statement जाना चाते हैं तो आपने 8 प्रेस करना है वहीं अगर आप LAC services links जानना चाते हैं तो उसके लिए अपने no press करना है अब वहीं अगर आप option in out और option out service चाते हैं तो उसके लिए आपने 10 प्रेस करना है अगर आप इन मेंसे कुछ भी नहीं करना चाते हैं तो आप 11 प्रेस कर सकते तो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारी प्रेमियम ड्यू कब है तो जैसा कि मैंने वन प्रेस किया तो इन्होंने मेरे इस नंबर पे दोस्तों कोई भी पॉलसी रेजिस्टर नहीं है तो इस करके यह दिखा रहा है तो आपके केस में यहाँ पे यह पॉलसी के स्टेटस या पॉलसी ड्यू प्रेमियम ड्यू कब था वो शो करने लगी तो चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज की वीडियो आपको दोस्तों कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे मिलती रहें धन्यवाद जैहिन